हाय एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हम have has का यूज़। देखो बहुत टाइम हम have has का यूज़ पढ़ते हैं बट हमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन भी हो जाता है। आज के इस वीडियो में बताऊंगा आपको जब भी कोई चीज़ आपके पास हो या आपके पास रखी हो या आपका अपना अधिकार जता रहे हो या जब भी हम अधिकार संबंधित बातें करते हैं तो वहाँ पे आप have has का यूज़ कर सकते हैं। कैसे अधिकार जताना कैसे होता है, जैसे आप बोलते हो कि मेरे पास बाइक है, मेरे पास कार है, हम पूछते क्या तुम्हारे पास घर है, क्या तुम्हारे पास मोबाइल है, तो वहाँ पे क्या होता है, हम एक अधिकार का भाव प्रकट करते हैं, मतलब अपना अधिकार बताते हैं। जैसे मैंने बोला मेरे पास मोबाइल है, अब मेरे पास मोबाइल है तो यहाँ पे मेरा अधिकार है इस पे, तो आप बोल सकते हैं I have a mobile. अब देखो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है have has का। अगर आप अफर्मेटिव सेंटेंस की बात करते हैं, अफर्मेटिव सेंटेंस मतलब जो पॉजिटिव सेंटेंस होते हैं जिन्हें हम सकारात्मक वाक्य भी कहते हैं, तो सबसे पहले आएगा हमारा सब्जेक्ट, फिर have has, फिर यहाँ पे जो भी चीज़ आप जो भी चीज़ आपके पास है, मतलब जो भी नाउन या जो भी कॉम्प्लीमेंट आपके पास है। कॉम्प्लीमेंट मतलब वो चीज़ जो आपके पास है, राइट। अब देखो मैंने बोला मेरे पास कार है, अब आप बोल सकते हैं I have a car. देखो आई वी यू दे के साथ क्या आता है, आई हो गया हमारा, वी हो गया, यू हो गया, दे हो गया, इसके साथ क्या आएगा हैव. और हैज किस किस के साथ आता है हमारा, ही, she, it, ये किसी का नाम, या कोई भी सिंगुलर। सिंगुलर मतलब क्या होता है हमारा, एक वचन। तो कोई भी सिंगुलर पर्सन हो उसके साथ भी क्या आता है हमारा, हैज आएगा। और प्लूरल के साथ क्या आएगा हमारा, हैव. प्लूरल के साथ क्या आएगा हमारा, हैव. तो आई वी यू दे प्लूरल के साथ क्या आएगा हमारा, have. He she या नेम सिंगुलर के साथ क्या आएगा हमारा, हैज। अब देखो कुछ सेंटेंस यहाँ पे लिखे हैं, जैसे मैंने बोला मेरे पास कार है, तो आप बोल सकते हैं I have a car. I have, इसे कार की जगह आप सी ए का साउंड खा से पढ़ते हैं तो बोलना I have a car, I have a car. उसके पास दो बैल हैं तो आप बोल सकते हैं ही हैज, क्या बोलेंगे आप लोग, ही, उसके पास के लिए क्या बोलेंगे हम, ही के साथ क्या आता है, has, he has two oxen, he has two oxen, ठीक है। तो उसके पास दो बैल हैं तो हम क्या बोलेंगे, ही हैज टू ऑक्सन। अब राम के पास घर है तो कैसे बोलेंगे हम, राम क्या है, एक नाम है, नेम के साथ भी क्या आएगा, has. Ram has, Ram has a home या Ram has a house, Ram has a house मतलब राम के पास क्या है, घर है।
अब वही अगर हम नेगेटिव सेंटेंस की बात करें तो सबसे पहले क्या आएगा हमारा सब्जेक्ट, फिर हैज, have has, फिर नो या नॉट लगा सकते हैं आप, फिर कॉम्प्लीमेंट। देखो नॉट कैसा लगेगा आपको, जैसे मैंने बोला मेरे पास घर नहीं है तो आप बोल सकते हैं I do not have home. Do not का हमने शॉर्ट में कॉन्ट्रैक्ट किया, ये do not बन गया। आप यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब do not भी लगा सकते हो और आप इसे डायरेक्टली भी बोल सकते हैं मेरे पास घर नहीं है तो आप डायरेक्टली बोल सकते हैं I have no home, I have no home. तो नेगेटिव में क्या हो जाएगा, आप नॉट का नो का यूज करेंगे, बट जब नॉट का यूज करेंगे तो वहाँ पे हेल्पिंग वर्ब लगानी जरूरी है। तो आप बोल सकते हैं आई डोंट हैव होम या I don't have home, right. अब वही नेगेटिव का स्ट्रक्चर क्या है, सब्जेक्ट प्लस हैव है, have has, नो या नॉट प्लस कॉम्प्लीमेंट। जैसे मैंने बोला मेरे पास कार नहीं है तो आप बोल सकते हैं I do not have, I do not have a car. उसके पास दो बैल नहीं है, he doesn't have, he doesn't have two oxen, he doesn't have two oxen. Ram के पास घर नहीं है तो राम डजंट हैव हाउस। तो नेगेटिव में क्या किया हमने, देखो यहाँ पे do not या डज नॉट का भी यूज आप कर सकते हो, ठीक है। आप इसे डायरेक्टली बोल सकते हैं कि I have no car, I have no car. आप नीचे बोल सकते हैं ही डजंट हैव या he has, he has no two oxen, right. अच्छा, राम के पास क्या नहीं है, राम के पास घर नहीं है तो राम हैज नो हाउस। तो आप इस तरीके से भी बोल सकते हैं, मतलब आप डायरेक्टली, uh, have has का इनके साथ यूज कर सकते हैं, उसके बाद नो भी लगा सकते हैं, राइट। अब इंटरोगेटिव में क्या होता है हमारा, सबसे पहले क्या आएगा हमारा W H family member, question, जो भी आप क्वेश्चन पुटअप कर रहे हैं वो आ जाएगा। फिर उसके बाद क्या आएगा हमारा have has, और have has के साथ फिर सब्जेक्ट, फिर आप नो भी लगा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप हेल्पिंग वो भी लगा सकते हैं, जैसे हमने do does पहले भी पढ़ा है। तो अब मेरे पास एक कार कैसे है, तो आप इसे बोल सकते हैं how have, how have I, how have I a car, how have a car. इसे दूसरे तरीके से कैसे बोल सकते हैं हम, how does, no आई के साथ क्या होता है, डज की do, do. तो how do I have a car, how do I have a car, right. तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क। उसके पास दो बैल क्यों है, तो why has he two oxen, why has he two oxen. दूसरे तरीके से बना सकते हैं हम, why does he have, दोनों तरीके से आप बोल सकते हैं, why does he have two oxen, why does he have two oxen. Ram के पास एक घर कहाँ है, तो आप इस तरीके से इसे डायरेक्टली बोल सकते हैं, where has Ram a home, या where does Ram have a house, have a house, where does Ram have a house. तो आप इस तरीके से इसे बोल सकते हैं, where does Ram have a house. तो thank you for watching this video. If you like this video do like, share and subscribe. और आज की वीडियो में हमने क्या पढ़ा भाई, have has का पजेसिव यूज। पजेसिव कैसा, जो भी चीज़ मेरे पास है, तुम्हारे पास है, जहाँ पे भी हम अपना अधिकार बताते हैं भाई ये मेरे पास है, ये मेरे पास नहीं है, तो वहाँ पे हम have has के साथ आ, वो नाउन लगा सकते हैं। जैसे मेरे पास कार है तो आई हैव अ कार, मेरे पास बाइक है तो आई हैव अ बाइक, मेरे पास मोबाइल है तो I have a mobile. Thank you for watching this video.